क्या आप Constipation के शिकार हैं? क्या आपका पेट साफ नहीं रहता? क्या आपको Constipation की शिकायत काफी लंबे समय से है? क्या Constipation के कारण आपके पेट में दर्द रहता है, घबराहट होती है? अगर ऐसा है तो Constipation से एक नहीं कई Serious Problems हो सकती हैं।
हेलो एंड वेलकम, मैं हूँ आपकी होस्ट और दोस्त शेफाली बग्गा। JIVA Health Show में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करेंगे Constipation यानी कब्ज के बारे में। फ्रेंड्स, Constipation एक बहुत कॉमन प्रॉब्लम है, लेकिन अगर इस इशू को सही समय पे डील नहीं किया गया तो ये कई सीरियस health इशू क्रिएट कर सकती है। क्या आयुर्वेद Constipation और इससे रिलेटेड health इश्यूज को दूर कर सकता है? क्या Constipation का कोई इफेक्टिव ट्रीटमेंट अवेलेबल है आयुर्वेद में? इस टॉपिक पे बात करने के लिए हमारे बीच मौजूद हैं एक ऐसे जाने माने डॉक्टर जो भारत ही नहीं पूरी दुनिया में आयुर्वेद की अहमियत, उसका रेलेवेंस और उसकी साइंटिफिक ट्रीटमेंट का प्रचार प्रसार कर रहे हैं। आपका अभियान है कि authentic आयुर्वेद, सही और साइंटिफिक आयुर्वेद पहुँचे घर घर, जिससे नेचुरल health हो घर घर। जी हाँ, वो है doctor Chauhan ji. Welcome to the JIVA Health Show doctor Chauhan.
Thank you very much.
Thank you for gracing the show. Viewers, doctor Chauhan हमारे बीच मौजूद हैं और आज हम डिस्कस करेंगे the most common problem of stomach constipation के बारे में। अगर Constipation से रिलेटेड आपका कोई भी सवाल हो, प्लीज कॉन्टैक्ट नाउ, आपको authentic आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट मिलेगा। जीवा सेहत का नंबर आपके टेलीविजन स्क्रीन पर है।
तो आज ही अट्ठासी साठ दस चालीस चालीस पर कॉल करें और जीवा आयुर्वेद से कंसल्ट करें।
डॉक्टर चौहान, Constipation से जुड़ा मेरा एक क्वेश्चन है कि ये समस्या लोगों को आखिर क्यों होती है और जीवा आयुर्वेद इसका क्या ट्रीटमेंट देता है?
जी देखिए, सबसे पहले तो अच्छा विषय है। अच्छा इसलिए है क्योंकि कब्ज को लोग बहुत हल्के में लेते हैं। कब्ज एक बहुत गंभीर और खतरनाक रोग है। जरा ध्यान से सुन लीजिए मैं क्या बोल रहा हूँ। खतरनाक इसलिए है क्योंकि हमारे शरीर में हर रोज बहुत सारे मेटाबॉलिक वेस्ट बनते हैं। जब हम खाना खाते हैं, खाना पचता है, पचने के बाद वेस्ट प्रोडक्ट बनते हैं। आयुर्वेद में इनको मल कहते हैं। ये जो वेस्ट प्रोडक्ट हैं ये शरीर में अधिक समय तक नहीं रहने चाहिए। अगर शरीर में ये 24 घंटे से ज़्यादा रहेंगे तो क्या होगा कि आपके शरीर में वो ब्लॉकेज पैदा करेंगे, पॉल्यूशन पैदा करेंगे, दूषित करेंगे शरीर। इसलिए 24 घंटे में एक बार मोशन जरूर आना चाहिए।
और नहीं आएगा तो आगे चल के बहुत गंभीर बीमारी हो सकती है, कैंसर तक भी हो सकता है। बहुत सारे कैंसर के पेशेंट मैंने ऐसे देखे हैं, जब हमने उनका रूट कॉज एनालिसिस किया तो वो कब्ज निकला। और इसीलिए जो है हम आपको बार बार ये समझाते रहते हैं कि पेट को आपको ठीक रखना है। और जीवा में हम यही करते हैं कि कोई भी जब रोगी आता है तो उसके पेट को भी ठीक करते हैं, उसकी कब्ज या डाइजेशन जो भी प्रॉब्लम है उसकी। पिछले तीन साल के अंदर अगर हम देखें तो Constipation के अस्सी हजार पंद्रह पेशेंट हमने जीवा में देखे हैं। और खुशी की बात यह है कि नब्बे प्रतिशत लोगों को दो महीने के अंदर आराम आता है। क्या वजह है इसका? वजह यह है कि हम रूट कॉज को ठीक करते हैं।
डॉक्टर साहब, अभी आपने कहा कि पिछले तीन सालों में आपने देखा है जीवा क्लिनिक्स में अस्सी हजार के करीब पेशेंट्स आए हैं Constipation की प्रॉब्लम को लेकर।
जी जी बिल्कुल बिल्कुल। हाँ जी
तो अगर हम इस पूरे के पूरे डेटा को देखें तो टॉप फाइव रीजंस क्या हैं Constipation के?
जी। देखिए, बहुत अच्छा आपने पूछा है, क्योंकि हम तो कारण की बात करते हैं और कारण जब तक पता नहीं चलेगा तब तक आपका रोग ठीक नहीं होगा।
जी।
तो आयुर्वेद के अनुसार जब हम कोई भी रोग की बात करते हैं तो आमतौर पर दो चीजें हम आपसे हमेशा शेयर करते हैं कि रूट कॉज में दो चीज होती है, एक गलत आहार और दूसरा गलत विहार, यानी कि गलत टाइप का diet और गलत टाइप का जीवन शैली या लाइफस्टाइल। ये मुख्य कारण होते हैं। इम्प्रॉपर फूड और इम्प्रॉपर लाइफस्टाइल के कारण बहुत सारी प्रॉब्लम्स होती हैं। एक तो हमारी जो जो आंतों का जो अंदर का जो पूरा सिस्टम है, आंतों में कमजोरी आ जाती है कई बार गलत खाने पीने से। दूसरा आम बनता है, अगर भोजन पचेगा नहीं तो आम बनेगा, वो आम जमा हो जाता है, उसके कारण आपने सुना होगा कई बार कहते हैं कोलाइटिस हो गई है, अल्सरेटिव कोलाइटिस हो गई है। या वात अगर बढ़ेगा तो उसमें आपको अंदर सूखापन होगा, ड्राइनेस हो जाएगा। कुछ लोगों को बहुत हार्ड स्टूल होता है, बहुत ज़्यादा ड्राइनेस अंदर हो जाती है। तो अगर हम डेटाबेस को देखें अपना, जैसा आपने पूछा है कि डेटा के आधार पर हम देखें तो बयालीस प्रतिशत ऐसे पेशेंट हैं डेटा में हमारे, जो टोटल पेशेंट Constipation के, जिनको के गलत भोजन के कारण जो है उनको Constipation हुआ। बयालीस परसेंट बहुत बड़ा जो है एक ये कारण समझ लीजिए।
हम्म।
सत्ताईस प्रतिशत ऐसे लोग हैं जो कि गलत लाइफस्टाइल के कारण उनको ये Constipation हुआ। ये हमारा पूरा डेटा आपको हम दिखा रहे हैं। और चौदह प्रतिशत ऐसे लोग हैं जिनकी फैमिली हिस्ट्री कुछ ना कुछ है। आजकल उसको कई बार जेनेटिक बोल देते हैं कि घर में आपके कोई हिस्ट्री है तो आपको भी हो गई है। सुन लीजिए ध्यान से, ग्यारह प्रतिशत लोग वो थे जिनको मानसिक तनाव, एंग्जाइटी, तो अगर आप तनाव करते हैं, एंग्जाइटी करते हैं तो थोड़ा ध्यान रखिए, आपको भी कब्ज हो सकती है। और छह प्रतिशत वात प्रकृति वाले जो लोग होते हैं, मैं प्रकृति की बात बार बार करता हूं कि हर प्रकृति का जो व्यक्ति है उसकी कुछ खास कैरेक्टरिस्टिक्स होती हैं, उसके अंदर कुछ खास गुण होते हैं। वात क्योंकि ड्राइनेस करता है, तो अगर आपकी प्रकृति वात है तो वो कब्ज भी कर सकता है। जीवा में जब भी कोई कंसल्टेशन होती है तो उसका जो है एक प्रॉपर प्रिस्क्रिप्शन डॉक्टर उसी समय बनाता है, फिर वो जो है हमारी फार्मेसी में जाता है प्रिस्क्रिप्शन, वहां पर वो चीज़ें आपको मिला करके दी जाती हैं। और यही है शुद्ध आयुर्वेद, यही है जीवा का काम करने का तरीका।
जी दोस्तों, अगर आप Constipation के शिकार हैं तो जीवा सेहत के नंबर पे कॉल कर सकते हैं। आप वीडियो कॉल करके अपना पर्सनलाइज्ड ट्रीटमेंट ले सकते हैं, क्योंकि पर्सनलाइज्ड आयुर्वेदा ही है सही आयुर्वेदा। नोट कीजिए सेहत का नंबर जो कि आपकी टेलीविजन स्क्रीन पर है।
तो आज ही अट्ठासी साठ दस चालीस चालीस पर कॉल करें और जीवा आयुर्वेद से कंसल्ट करें।
और अब वक्त हो गया है हमारे वीडियो कॉलर से जुड़ने का, क्योंकि आपके लिए बहुत सारे कॉल्स आते हैं डॉक्टर, और उनके सवाल लेने जरूरी हैं।
जी, ये हमारा काम है, उनकी बात सुनना है, उनका समाधान बताना है, तो सुनते हैं।
जी जी।
नमस्कार डॉक्टर चौहान, मेरा नाम तरुण दीपक है। मैं मंडी डबवाली सिरसा हरियाणा से बोल रहा हूँ और मुझे पिछले एक साल से अल्सरेटिव कोलाइटिस की प्रॉब्लम है, जिसका मुझे कोई भी परमानेंट हल नहीं मिला। मैं इस समय के दौरान काफ़ी तकलीफ़ में रहा हूँ और अब मैं पिछले पंद्रह दिनों से जीवा आयुर्वेद की मेडिसिन ले रहा हूँ। इस दवा से मुझे काफ़ी रिलीफ मिला है और मैं पहले से काफ़ी ठीक हूँ, पर मैं इस समस्या का, का कोई परमानेंट इलाज चाहता हूँ।
जी देखिए, सबसे अच्छी बात तो ये है कि अल्सरेटिव कोलाइटिस जो शब्द आपने बोला है, बहुत गंभीर बीमारी है और पंद्रह दिन में आप रिलीफ महसूस कर रहे हैं, इतनी उम्मीद तो हमें भी नहीं होती, क्योंकि ulcerative colitis is a very difficult disease. और आज हमारा टॉपिक जो है वो कब्ज़ का है, Constipation का है। हम आपको बार-बार ये कह रहे हैं कि कब्ज़ को हल्के में मत लीजिए। Constipation जब रहेगी, आपके जब दोष शरीर के अंदर ही रहेंगे, टॉक्सिन्स बाहर नहीं निकलेंगे, तो आंतों में आम जमा होगा, सूजन होगी, सूजन होके वहाँ अल्सर बन जाते हैं। घबराइए नहीं, मैं आपको डरा नहीं रहा हूँ, मेरा काम डराना नहीं है, मेरा काम है आपको एजुकेट करना, लेकिन आपको थोड़ा सा जो है सतर्क जरूर रहना चाहिए। आप सही जगह जुड़ गए हैं, आपका इलाज भी शुरू हो गया है, पंद्रह दिन में आपको रिलीफ भी आ रहा है। केवल इतना निवेदन है कि दवाई मत छोड़ना, कम से कम एक साल, ये मेरी बात आप लिख लीजिए, एक साल तक दवाई जरूर खानी है। बीच में हो सकता है आप ऐसा महसूस करें कि मैं बिल्कुल ठीक हो गया, लेकिन ये रोग जो पुराने होते हैं, इनक्योरेबल डिजीज जो होती हैं, ये बाद में फिर दोबारा से रिलैप्स हो जाते हैं कई बार। और छाछ इसमें बहुत अच्छी रहती है, जिसको हम मठा बोलते हैं, लस्सी बोलते हैं, तक्र बोलते हैं आयुर्वेद में।
छाछ जरूर पिएं, पतली सी छाछ बनाएं, उसमें भुना हुआ जीरा डाल करके थोड़ा सा चाहें तो ये ताज़ा पुदीना और ताज़ा हरा धनिया पीस करके वो भी मिला सकते हैं। बहुत अच्छी है पेट के लिए, कोलाइटिस में, अल्सरेटिव कोलाइटिस में बहुत फ़ायदा करती है। बिल्कुल डरना नहीं है, माइंड को पॉजिटिव रखना है और अपना प्रॉपर उपचार करते रहिए, डॉक्टर से बने रहिए कांटेक्ट में। किसी तरह की कोई भी समस्या हो तुरंत हमारे डॉक्टर से बात करिए, वो आपको उचित सलाह देंगे।
जी डॉक्टर साहब, मैं अपने दर्शकों को एक मैसेज देना चाहती हूँ।
जी।
दोस्तों, अगर आज आप टीवी देखते हैं तो आप बहुत सारे एड्स जरूर देखते होंगे आयुर्वेद के ऊपर, मगर वो सारे सही हैं ऐसा नहीं है। आपको हम बता दें कि ऑथेंटिक आयुर्वेद आप अपनाएं, पर्सनलाइज आयुर्वेद ही है सही आयुर्वेद। आप सेहत का नंबर डायल कर सकते हैं जो कि आपकी टेलीविजन स्क्रीन है, और वीडियो कॉल करके अपने पर्सनलाइज्ड ट्रीटमेंट के बारे में जानकारी ले सकते हैं। नोट कीजिए सेहत का नंबर।
तो आज ही अट्ठासी साठ दस चालीस चालीस पर कॉल करें और जीवा आयुर्वेद से कंसल्ट करें।
डॉक्टर साहब, मुझे आपसे एक सवाल पूछना है।
जी।
ये जो टॉपिक है ये हम ऑलमोस्ट सारी बीमारियों में लेकर आते हैं, वो है पंचकर्म।
जी। हाँ जी, हाँ जी।
अब पंचकर्म और पेट के रोग का क्या कनेक्शन है?
देखिए, पंचकर्म को मैं थोड़ा सा डिटेल में समझा देता हूं आपको। पंचकर्म जो है वो आयुर्वेद में इसको बोलते हैं शोधन चिकित्सा। जरा ध्यान से सुन लीजिए। जब बढ़े हुए दोष, वात पित्त कफ जो हमारे दोष हैं, वो डीपर लेवल पर पहुंच जाते हैं, तो वहां केवल इंटरनल मेडिसिन जो हम आमतौर पर दवाइयां देते हैं उससे पूरा काम नहीं होता, पूरा आराम उससे नहीं मिलता है। तो ऐसी अवस्था में पंचकर्म हमको करना पड़ता है। और पंचकर्म चिकित्सा में क्या करते हैं हम, सबसे पहले आपको प्रिपेयर करते हैं, यानी कि जो दोष बॉडी के जगह जगह डीपर लेवल पर चले गए उनको वापस लाने के लिए क्या करते हैं, इंटरनल स्नेहन। उसमें कई बार आपको मेडिकेटेड घी पिलाया जाता है, बाहर से मालिश की जाती है, साथ में स्टीमिंग, स्वेदन, स्नेहन और स्वेदन, ये इनको पूर्व कर्म हम लोग बोलते हैं। ये जब आपकी प्रिपरेशन हो जाती है और जो दोष डीपर लेवल पर पहुंच गए थे, रुके हुए थे, वो वापस आपके गट के अंदर, आपके डाइजेस्टिव ट्रैक्ट में आते हैं, तो वहां से फिर उसको निकालना इजी होता है। आइदर अगर पित्त है तो उसको विरेचन यानी कि एक दवाई देते हैं जिससे आपको एक दिन थोड़ा दो तीन घंटे लूज मोशंस लगते हैं, या एक दवाई देंगे तो वमन कराएंगे, आपकी वॉमिटिंग से सारे गंदगी बाहर निकलेगी। और कभी कभार एनिमा बस्ती भी देना पड़ता है, स्पेशली अगर वात का प्रकोप हो तो उसमें एनिमा दे दिया जाता है। और ये सारा काम जो है जीवा में हमारे पंचकर्म के जो एक्सपर्ट हैं, बहुत ज़्यादा हमारे जो एक्सपर्ट क्वालिफाइड जो डॉक्टर्स, एमडी डॉक्टर्स होते हैं, और उसके साथ साथ जितने हमारे थेरेपिस्ट हैं, ये पूरा प्रोसीजर उन्हीं की गाइडलाइन में आप करते हैं, उनकी गाइडेंस में होता है। और कहाँ होता है, जीवाग्राम में मुख्य रूप से हम करते हैं, हमारी क्लिनिक्स में भी पंचकर्म होता है। जीवाग्राम तो आपको मालूम है हरियाणा का पहला N A B H accredited Ayurvedic hospital है। सभी चिकित्सा एक प्रोटोकॉल के माध्यम से वहाँ पर की जाती है, और यदि किसी भी तरह की कोई क्रॉनिक प्रॉब्लम आपको है ये कब्ज़ की बात नहीं कर रहा मैं, कोई भी किसी तरह की भी क्रॉनिक प्रॉब्लम है तो मैं आपको ज़रूर ये एडवाइस करूँगा कि पंचकर्म आपको करना चाहिए, क्योंकि जो पुराने रोग हो जाते हैं, जिनको ये कह दिया जाता है कि इनक्योरेबल हो ये रोग, वहाँ पंचकर्म बहुत अच्छा काम करता है। और अब तो जीवा में हमने आपको बताया कि हमने एक बनाया सेंटर फॉर इनक्योरेबल डिजीज, हमने नाम ही इसका रख दिया सेंटर फॉर इनक्योरेबल डिजीज, जिसमें हमारे बहुत सीनियर डॉक्टर्स का एक पैनल होता है, वो सब जो है आपकी सेवा के लिए उपलब्ध हैं। आप कांटेक्ट करिए और किसी भी तरह का रोग हो, हमारे डॉक्टर्स आपके साथ हाजिर हैं।
जी दोस्तों, हम बात कर रहे हैं Constipation के निदान के बारे में, प्रिवेंशन और परहेज के बारे में। आयुर्वेद जो कि एक कंप्लीट मेडिकल साइंस है, वो कैसे गंभीर से गंभीर Constipation में लोगों की हेल्प कर सकता है, इन तमाम जानकारियों का सिलसिला आगे जारी रहेगा। Welcome back to the JIVA Health Show. मैं हूं शेफाली और डॉक्टर चौहान भी हैं हमारे साथ।
जी।
शुरुआती लक्षण आखिर क्या होते हैं Constipation के, और हमें कब ऐसे पता चलेगा कि you know हमारे शरीर के अंदर Constipation गंभीर रूप अब लेता जा रहा है?
देखिए, शुरुआती लक्षण, बहुत अच्छा प्रश्न आपने पूछा। कई बार लोगों को मालूम ही नहीं चलता कि उनको कब्ज हो चुकी है।
हम्म।
तो शुरुआती लक्षण कब्ज के मैं बता देता हूं कि अगर कब्ज वात के कारण हुआ है तो हार्ड स्टूल्स आएंगे आपको, थोड़ा मोशन क्लियर नहीं होगा और मुश्किल से थोड़ा सा आपको कई बार स्ट्रेनिंग करना पड़ता है। अगर पित्त के कारण है तो आम बनेगा वहां पर, थोड़ा सा लूज स्टूल होगा, एक बार में क्लियर नहीं होगा, कई बार आपको दो तीन बार जाना पड़ता है सुबह ही। और अगर कफ के कारण होगा तो उसमें भी थोड़ा म्यूकस फॉर्मेशन होता है और मोशन पूरा क्लियर नहीं होता है। तो ये कब्ज के शुरुआती लक्षण हैं, आपको ध्यान रखना है। अगर ये कोई भी लक्षण आपको आता है, एक आइडियल क्या होना चाहिए बावल मूवमेंट, वो भी मैं बता दूं। सुबह जब आप सो के उठते हैं, उठते ही आपको प्रेशर बने और तुरंत जो है जितना भी आपका पिछले दिन का जो वेस्ट मटेरियल था, that should clear in one go. और उसमें ज़्यादा टाइम नहीं लगना चाहिए, आधा घंटा नहीं बैठना है। कुछ लोग तो मोबाइल लेके बैठते हैं आजकल, पहले अखबार लेके बैठते थे, आजकल मोबाइल लेकर बैठते हैं लोग। तो वो मैक्सिमम तीन से पाँच मिनट में क्लियर हो जाना चाहिए। That is an ideal bowel movement. और फिर उसके बाद पेट आपका साफ, शरीर हल्का, आपका दिमाग हल्का, you feel good, you feel very you know, एक तरह से चुस्ती फुर्ती आपके अंदर होती है। तो इसका ध्यान रखना है। और अगर समस्या रहती है, छोटी मोटी समस्या के लिए तो जीवा का मुक्ति चूर्ण बहुत बढ़िया है। जीवा का त्रिफला चूर्ण भी मिलता है, टैबलेट्स भी मिलती हैं। पाचन से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम हो तो डाइजेस्टॉल तो बहुत ही गजब का प्रोडक्ट है। ये चीज़ें आपके घर में होनी ही चाहिए।
डॉक्टर साहब, हम कहते हैं कि prevention is better than cure, ये सबको पता है।
yes, बिल्कुल।
अब Constipation के प्रिवेंशन के लिए क्या करना चाहिए, क्या सजेस्ट करेंगे आप?
देखिए, बहुत सरल छोटी छोटी सी चीज़ें हैं, मैं आपको रिकमेंड करता हूँ। एक तो सबसे बड़ी गलती जो लोग करते हैं, रात का खाना लेट नहीं खाना है। रात को जितना जल्दी खा सकें, छः बजे खा सकें, सात बजे, आठ बजे तक तो खा लेना चाहिए, उसके बाद नहीं।
और लाइट खाना है रात को। Lunch should be your main meal. और एक भोजन में जो है, जब खाना खाते हैं आप, कोई भी खाना खाएं, बहुत सारी डिशेज मत खाइए, स्पेशली हैवी चीज़ें। और खाना जो दो मील्स होते हैं उसके बीच में एटलीस्ट चार से पाँच घंटे का डिफरेंस होना चाहिए। बीच में ऐसा नहीं कि कुछ भी खाते रहें, कभी कोई स्नैक्स चल रहा है, कभी ब्रेड चल रही है, कभी नमकीन, ये गलत आदत है। और जीवा के प्रोडक्ट्स तो आपको मैं बार बार बताता हूँ, डाइजेस्टॉल है, मुक्ति चूर्ण है, त्रिफला चूर्ण है, त्रिफला टैबलेट्स हैं, बहुत अच्छा है। जिन लोगों को ड्राइनेस रहती है ना अंदर, तो जीवा का एलोवेरा जूस और आंवला जूस ये भी आप साथ में पियेंगे तो अंदर आंतों को शक्ति भी मिलेगी और आपकी कब्ज भी दूर होगी।
Thank you so much doctor Chauhan, आपने इतना कीमती समय निकाला और इतनी यूजफुल इंफॉर्मेशन दी।
जी।
I am sure हमारे सभी व्यूअर्स ने नोट डाउन कर ली होंगी जिनको भी Constipation से रिलेटेड इश्यूज हैं। अगर आप Constipation या किसी भी दूसरी बीमारी या health इशू से परेशान हैं तो आप जीवा आयुर्वेद के डॉक्टर्स की हेल्प ले सकते हैं। आप जीवा आयुर्वेद के नज़दीकी health क्लिनिक्स में जा सकते हैं या फिर आप जीवा सेहत के नंबर पे कांटेक्ट करके वीडियो कॉल करके पर्सनलाइज इलाज ले सकते हैं। थैंक यू सो मच, आप हमारे साथ जुड़े।
शुक्रिया।
व्यूअर्स, अगर आप Constipation या किसी भी दूसरी बीमारी या health इशू से परेशान हैं तो आप जीवा आयुर्वेद के डॉक्टर्स की हेल्प ले सकते हैं। आप जीवा आयुर्वेद के नज़दीकी health क्लिनिक्स में जा सकते हैं या फिर आप जीवा सेहत के नंबर पे कांटेक्ट करके वीडियो कॉल या वॉइस कॉल द्वारा पर्सनलाइज इलाज लेकर अपनी समस्या को जड़ से दूर करने का मौका पा सकते हैं। पर्सनलाइज आयुर्वेदा ही है सही आयुर्वेद। तो नोट कीजिए सेहत का नंबर और एड्रेस डिटेल्स।
किसी भी स्वास्थ्य संबंधी समस्या के बारे में या जीवा प्रोडक्ट के बारे में अधिक जानकारी के लिए आप 24/7 जीवा आयुर्वेद में संपर्क कर सकते हैं। Dr. Pratap Chauhan और उनकी पूरी टीम आपकी मदद करने के लिए किसी भी समय तत्पर है।
तो आज ही अट्ठासी साठ दस चालीस चालीस पर कॉल करें और जीवा आयुर्वेद से कंसल्ट करें।
चलिए अब आप अपनी होस्ट और दोस्त को दीजिए इजाजत इस थॉट के साथ कि prevention is better than cure. और एक बात, अपने डॉक्टर से पूछे बिना कोई इलाज या दवाई ना लें। जीवा आयुर्वेद से जुड़िए और एंजॉय कीजिए एक खूबसूरत जिंदगी। See you all in the next episode. अपनी सेहत का ख्याल रखें। Take care.